नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल hindisahityawarta में। दोस्तों H P T G T TET arts की आंसर की आपके बीच में डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हमने दोस्तों जो थर्ड सेक्शन था उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया था। दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको भी जाके देख सकते हैं। और चलिए अब शुरुआत करते हैं। जो चौथा सेक्शन है दोस्तों जनरल अवेयरनेस का, उसकी आंसर की आपके बीच में डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देख लेते हैं, कांगड़ा घाटी में चाय का उत्पादन किस वर्ष प्रारंभ किया गया? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी 1850 ईस्वी में। अगला प्रश्न है देखिए, दाढ़ी बनाने वाले ब्रश को जब पानी से निकालते हैं तो उसके बाल चिपक जाते हैं, तो यह दोस्तों पृष्ठ तनाव के कारण। क्लियर है दोस्तों। अगला है, विटामिन सी नहीं पाई जाती है, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा दूध। फिर आता है पट्टन घाटी कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों जो पट्टन घाटी स्थित है देखिए ये है लाहौल स्पीति में। तो यदि एक आदमी पूर्व की ओर मुंह करके खड़ा है तो उसके दाएं हाथ की तरफ कौन सी दिशा होगी? तो राइट आंसर होगा दोस्तों दक्षिण। अगला प्रश्न है, प्रिंटिंग प्रेस की खोज किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है गुटेनबर्ग, ऑप्शन बी। फिर देख लेते हैं नेक्स्ट, मिंजर मेला चंबा में कब शुरू हुआ था? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए 900 ईस्वी में। वह दक्षिणी अमेरिकी देश जो तेल उत्पादन के लिए जाना जाता है, तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा देखिए ये होगा वेनेजुएला। क्लियर है दोस्तों। उन्नीस सौ उनसठ में सर्वप्रथम किस भारतीय राज्य में पंचायती राज व्यवस्था प्रारंभ हुई? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है राजस्थान। हमारे सौरमंडल में सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों शुक्र। फिर आता है प्रश्न, हमीरपुर किस देशी रियासत की राजधानी था? तो सही ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन ए गुलेर। अगला प्रश्न है, रामचरित मानस के रचयिता तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो दोस्तों ये थे समकालीन अकबर के। न्यायिक उपाय जिससे राज्य में किसी व्यक्ति को हिरासत में लेने की वैधता की जांच की, की जा सके, तो दोस्तों उसमें क्या होता है कि इसका जो सही आंसर होगा देखिए वो होगा ऑप्शन डी बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख। क्लियर है। पृथ्वी की पर्पटी में सबसे प्रचुर धातु कौन सी है? तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा एल्यूमिनियम। क्लियर है दोस्तों। 134 का क्या है ए। महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत किसने दिया? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा अल्फ्रेड वेगनर। क्लियर है। फिर हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या 136, किस बैंक को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा देखिए 136 का बी, एसबीआई। अगला प्रश्न है, किसने ज्वालामुखी मंदिर में उपलब्ध पुस्तकों का अनुवाद फारसी में किया? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा देखिए वो होगा ऑप्शन डी अकबर ने। क्लियर है। अगला प्रश्न है, किन्नौर जिले के नकाबपोश नृत्य को किस नाम से जाना जाता है? तो वो है छांब। क्लियर है दोस्तों। अगला है, अर्थ हावर किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा World Wild Life Fund, option C होगा इसका करेक्ट आंसर 139 का सी। क्लियर है दोस्तों। अगला है, भारत ने पहला ओलंपिक हॉकी गोल्ड किस वर्ष जीता? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन डी 1948। इनमें से किसे राजीव गांधी खेल रत्न 2019 पुरस्कार दिया गया? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है बजरंग पूनिया। क्लियर है। फिर आता है कौन सा खेल कॉमनवेल्थ खेल सी डब्ल्यू जी टू थाउजेंड ट्वेंटी में शामिल, ट्वेंटी टू में शामिल नहीं होगा? तो दोस्तों 142 का जो आंसर है देखिए वो है ऑप्शन ए शूटिंग, तो ये इसमें शामिल नहीं होगा। खाना बनाने के नॉन स्टिक बर्तनों पर किस चीज़ की परत चढ़ी होती है? तो दोस्तों इसमें होती है पॉलिस्ट्रीन की परत, ऑप्शन डी सही होगा। ठीक है। परमवीर चक्र विजेता संजय कुमार किस जिले से संबंधित हैं? तो दोस्तों जो संजय कुमार हैं वो बिलासपुर। क्लियर है। बुद्ध के उपदेशों की भाषा क्या थी? तो इसकी जो सही भाषा थी दोस्तों पाली भाषा। क्लियर है। चेचक के निवारण के लिए वैक्सीन का आविष्कार किसने किया? तो एक सौ छियालीसवां प्रश्न देख लीजिए दोस्तों कि चेचक के निवारण के लिए वैक्सीन का आविष्कार किसने किया? तो ये किया था एडवर्ड जेनर ने, एडवर्ड जेनर। कांगड़ा शैली का मुख्य विषय क्या था? तो दोस्तों जो कांगड़ा शैली का मुख्य विषय था ये था श्री कृष्ण एवं राधा। क्लियर है दोस्तों। एक सौ सैंतालीस का होगा सी। भाई दो न पाई निम्न में से किस आंदोलन का विस्तार था? एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न देखिए दोस्तों, तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है। उसने कहा था किताब, हालांकि दोस्तों ये कहानी है चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी की, तो बी इसका सही आंसर होगा। भारत में द लिटिल लहासा के रूप में कौन सा स्थान जाना जाता है? तो दोस्तों ये है धर्मशाला का मैक्लोडगंज। क्लियर है दोस्तों, ऑप्शन बी इसका सही होगा। तो दोस्तों ये था हमारा जो चौथा सेक्शन है दोस्तों उसके बारे में। तो फिलहाल इस वाली वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगली वीडियो में हम देखेंगे जो सेकंड यूनिट है हमारा इंग्लिश, और उसके बाद हम देखेंगे दोस्तों जो हमारा इसमें पहला यूनिट था साइकोलॉजी का, उसके बारे में। तो दोस्तों आपको वीडियो में अगर कुछ डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उनको बता सकते हैं, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के बीच में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए शुक्रिया।